नमो नमः। हमारे चैनल Sanskrit Bodh में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप हमारे संस्कृत श्लोकों को बहुत अधिक पसंद करते हैं और हम आपको समय समय पर अच्छे से अच्छे श्लोकों को उनके अर्थ सहित बताने की कोशिश करते हैं, तो उसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपके समक्ष बहुत ही सुंदर श्लोक लेके आए हैं। यह श्लोक विभिन्न प्राणियों के विशेषताओं और उनके कार्यों को भूषण के रूप में व्यक्त करता है और यह दिखाता है कि व्यक्ति के आचरण और कृतित्व ही उसके सबसे बड़े आभूषण होते हैं। तो देखिए इस श्लोक में क्या बताया गया है। अश्वस्य भूषणम वेगो मत्तम स्यात् गजभूषणम चातुर्यम भूषणम नार्या उद्योगो नरभूषणम। तो जैसा कि हमने आपको इंट्रोडक्शन में बताया, हर व्यक्ति की उनके कार्यों से उनकी पहचान होती है और वही उनका आभूषण होते हैं। इस श्लोक में यह बताया गया है कि हर व्यक्ति की पहचान उसकी विशेषताओं और कार्यों के आभूषण के रूप में होती है। जैसे अश्वस्य भूषणम वेगो, तो अश्वस्य माने घोड़े, घोड़े का आभूषण क्या होता है? उसके वेग से होती है। वेग मतलब दौड़ने की गति से होती है। घोड़ा जितनी तेज़ दौड़ता है वही उसकी क्वालिटी है, वही उसकी विशेषता है। घोड़े के लिए उसकी तेजी ही उसका आभूषण है। मत्तम स्यात् गजभूषणम, गजभूषणम, गज माने हाथी, भूषणम माने आभूषण। हाथी का आभूषण क्या होता है? हाथी के लिए उसकी मत्तम स्यात्, मत्तम स्यात् माने मदमस्त चाल, उसकी मस्ती ही उसका आभूषण है। हाथी का आभूषण क्या है? उसकी मस्ती ही उसका आभूषण है, उसकी मदमस्त चाल ही उसका आभूषण है। उसके बाद बताया गया चातुर्यम भूषणम नार्या, और नारी का आभूषण क्या है? उसकी चतुरता, कार्यों में उसकी दक्षता। तो नारी के लिए उसका चातुर्य ही उसका आभूषण है। उद्योगो नरभूषणम, और नर माने पुरुष का, पुरुष का आभूषण क्या है? उद्यमशील होना, पैसे कमाना, उद्यमशील होना। तो पुरुष के लिए उसका आभूषण क्या है? उद्यमशील होना। पुरुष के लिए उद्यमशील होना ही उसका आभूषण है। तो पूरा अर्थ कैसे है? घोड़े के लिए उसकी तेजी ही आभूषण है, अर्थात दौड़ने की उसकी गति ही उसका आभूषण है। हाथी के लिए उसकी मस्ती ही आभूषण है, मदमस्त चाल ही उसका आभूषण है।
और नारी के लिए उसका चातुर्य, विभिन्न कार्यों में दक्षता ही उसका आभूषण होता है और पुरुषों के लिए उसका उद्यमशील होना ही आभूषण होता है। यह श्लोक विभिन्न प्राणियों की विशेषताओं और उनके कार्यों को भूषण के रूप में, आभूषण के रूप में व्यक्त करता है और यह दिखाता है कि व्यक्ति के आचरण और कृतित्व ही उसकी सबसे बड़े आभूषण है। उम्मीद है आपको यह श्लोक पसंद आया होगा। अगर आपको हमारे श्लोक पसंद आते हैं तो आप हमारे चैनल Sanskrit Bodh को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले और आप वीडियो का आनंद उठा सकें। हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें। धन्यवाद।